यादो समाज का एक काला धब्बा खेसारलाल यादो है क्योंकि क्रिती का बाप क्या सोचता है इससे मतलब नहीं है हमको क्रिति के नाम में यादो लगा हुआ है है ना और यादो अपनी बेटियों और बहुँँ की मर्यादा की रक्षा के लिए क्या करते है ये तुमको पता चलेगा क्रिति का बाप मौगा हो सकता है छक्का हो सकता है यादो समाज नहीं और क्रितिया के बाप जो है ना उससे यादो समाज नहीं है यादो समाज का एक काला धब्बा खेसार लाल यादो है जिसका अस्टेंड कभी किलियर नहीं होता है यादो समाज को लड़वा करके या आदमी एक तरफ बोलता है कि हमको यादो समाज का सपोर्ट चाहिए यादो समाज के बच्चे बच्चे इसके आसों पर भरोसा कर लेते हैं यहां तक कि हम भी भरोसा कर लिये थे सुरू में तो हमको दिक्कत हमको नजर आ रहा था कि लगता है कि यह घड़िया लिया सुए इसका